Hello dear student, how are you. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं 7 और 8 फ़रवरी को आप लोगों का इंग्लिश कोर का जो एग्जाम होगा, उस इंग्लिश कोर के एग्जाम में आप लोगों को एडवांस राइटिंग स्किल से ऑब्जेक्टिव टाइप के 3 से लेकर के 5 क्वेश्चन पूछेंगे, जिसमें नोटिस, आर्टिकल, रिपोर्ट या लेटर से रिलेटेड आप लोगों को जो है वो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन 3 से लेकर के 5 क्वेश्चन पूछेंगे, जो आप लोगों को इस साल के भी मॉडल पेपर में पूछा गया है और हर साल एडवांस राइटिंग स्किल से ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो है most important top objective questions जो है वो एडवांस राइटिंग स्किल्स के ऊपर बताने वाला हूं। अगर आप इन क्वेश्चंस को एक बार देख लेते हो, इन क्वेश्चंस को अगर आप कर लेते हो तो यहां से 3 से लेकर के 5 नंबर जो है वो आप लोगों का एकदम कंफर्म है। अगर ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन पूछा या तो मॉडल पेपर से पूछेगा या इन्हीं में से कुछ आप लोगों को पूछेगा। इसमें से कई सारे क्वेश्चन PYQ से लिया गया है, कई सारे क्वेश्चन आपके मॉडल पेपर पे बेस्ड है और मोस्ट इंपोर्टेंट ये टॉपिक है आपका advance writing skill objective type के क्वेश्चन में full on full marks score करने के लिए। ठीक है, चलो हर एक चीज डिटेल में बताते हैं। अगर आप याद रख पाए तो ओके, याद नहीं लग पा रहे तो आप स्क्रीनशॉट लेते जाना और उसको कॉपी में जो है वो नोट डाउन आप कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन आपका होगा। ठीक, चलो अब हम लोग आते हैं क्वेश्चंस पे। तो देखो यहाँ पे आप लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लेकर के आए हैं, हाँ, और कुछ कुछ क्वेश्चंस का अगर मार्किंग इधर उधर होगा तो मार्किंग में थोड़ा सा मैनेज कर लेना, ठीक है, यानी सीरियल नंबर। देखो क्या बोल रहा है, पहला क्वेश्चन है हम लोगों का, in notes making information should be divided. जब हम लोग एक नोट्स मेकिंग करते हैं तो नोट्स बनाते समय इंफॉर्मेशन को हम लोग किस तरीके से डिवाइड करते हैं, तो जो इंफॉर्मेशन होता है वो लॉजिकली होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? लॉजिकली। क्वेश्चन नंबर 2 में symbols are freely used in dot dot. किस चीज को बनाने में हम लोग जो सिंबल्स होता है उन सिंबल्स को एकदम मतलब अपने मन से जैसा चाहे वैसे सिंबल्स यूज कर सकते हैं। तो सिंबल्स हम लोग यूज करते हैं क्या बनाने के लिए, नोट्स मेकिंग करते समय सिंबल्स हम लोग यूज करते हैं। ठीक है, question number 3, while preparing notes which is never use. जब हम लोग एक नोट्स बनाते हैं तो नोट्स बनाते समय हम लोग को क्या यूज नहीं करना चाहिए, तो नोट्स बनाते समय हम लोग कंप्लीट सेंटेंसेस, कंप्लीट सेंटेंस को यूज नहीं करते हैं, क्योंकि देखो नोट्स का बनाने का मतलब है, हम आप लोगों को नोट्स बनाने सिखा चुके हैं, नोट्स बनाने का मतलब है एक बड़ा सा जो पैराग्राफ दिया जाएगा उस पैराग्राफ का मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को की एब्रीविएशन में या मेन की पॉइंट में लिखना। तो भाई नोट्स बनाते समय एब्रीविएशन बनाना तो जरूरी है। नोट्स बनाते समय जो है हम लोग क्या यूज नहीं कर सकते, कंप्लीट सेंटेंस, यानी पैराग्राफ जिस सेंटेंस में लिखा गया है जैसे जैसे सेंटेंस बना है वैसे ही हम लोग जो है वो नोट्स बनाते समय यूज नहीं करते हैं। ठीक, question number 4, notes should be written in dot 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 form. एक नोट्स जो होता है वो हमेशा किस फॉर्म में होता है, तो नोट्स हमेशा जो होता है वो नैरेटिव फॉर्म में होता है।
Question number five, in note making notes are written only in. जब हम लोग आप एक नोट्स बनाते हैं तो एक नोट्स मेकिंग करते समय हमेशा हम लोग किस तरीके से नोट्स बनाते हैं, तो फेज में जो है हम लोग नोट, नोट्स को बनाते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोल रहा है notes should be in dot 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 form. Notes जो होता है वो किस फॉर्म में होना चाहिए, तो नोट्स हमेशा शॉर्ट फॉर्म में होना चाहिए, ऑप्शन नंबर सी। नोट्स हमेशा किस फॉर्म में होना चाहिए, शॉर्ट फॉर्म में होना चाहिए। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में, note should be divided in, अच्छा ये तो अभी अभी पढ़े थे, नोट शॉर्ट फॉर्म में होता है। Question number seven, while writing a note convenience method of division of heading is is in the dot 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 system. जब हम लोग एक नोट्स बनाते हैं तो कन्वेनियंस मेथड जो होता है उसको हम लोग किस तरीके से डिवाइड करते हैं, तो डेसिमल में डिवाइड करते हैं। जैसे देखो जब हम लोग नोट्स बनाते हैं तो डेसिमलाइजेशन मतलब डेसिमल का यूज करते हैं। जैसे पहला बना रहे हेडिंग तो हेडिंग को डालेंगे वन में, उसके अंदर सब हेडिंग लिखेंगे तो सब हेडिंग 1.1, 1.2, 1.3 करके लिखेंगे। फिर जब सेकेंड हेडिंग बनाएंगे तो सेकेंड हेडिंग को टू लिखेंगे। अब सेकेंड हेडिंग के अंदर जो सब हेडिंग डालेंगे तो 2.1, 2.2, 2.3। फिर हम लोग थर्ड हेडिंग डालेंगे और थर्ड हेडिंग के अंदर जो हम लोग सब हेडिंग डालेंगे 3.1, 3.2, 3.2, 3.3, यानी कि डेसिमल फॉर्म में जो हम लोग लिखते हैं उसको, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट पे बोल रहा है a formal letter start with dot dot dot. Most important question है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। एक फॉर्मल लेटर जब हम लोग कभी भी लिखते हैं तो एक फॉर्मल लेटर हमेशा किस चीज से स्टार्ट होता है, तो सबसे पहला फॉर्मल लेटर के स्टार्टिंग में लेफ्ट साइड में सबसे टॉप में हम लोग हमेशा सेंडर का एड्रेस मेंशन करते हैं। पहले सेंडर का एड्रेस होता है, फिर डेट, फिर रिसीवर का एड्रेस, फिर सब्जेक्ट, उसके बाद सैल्यूटेशन होता है। Question number nine, letter to the editor are written to, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लेटर टू एडिटर किसको लिखा जाता है, न्यूज़पेपर को लिखा जाता है। Question number ten, while writing article where should be writer mention his या हर नेम। जब कभी भी एक आर्टिकल लिखा जाता है उस आर्टिकल में एक एक आर्टिकल में जो लिखने वाला है वो अपना नाम हमेशा कहाँ मेंशन करता है, तो एट the end, last में वो अपना नाम मेंशन करता है। सबसे ऊपर में हेडिंग रहता है, नाम जो है वो नीचे मेंशन होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन। अब देखो ये मार्किंग जो है कहीं कहीं पे मार्किंग अनबैलेंस होगा, क्योंकि मेरे पास टोटल हंड्रेड mcqs था, लेकिन उस हंड्रेड एमसीक्यू में सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट mcqs आप लोगों के लिए लाए हैं, तो इसलिए थोड़ा सा नंबर इधर उधर होगा, मैनेज कर लेना, ठीक है। Question number eleven, in letter writing replying to enquiries comes under the category of. जब आप एक लेटर लिख रहे हो और उस लेटर का मेन मोटिव है आप दूसरे को रिप्लाई देते हुए वो लेटर लिख रहे हो, तो वो एक बिजनेस लेटर कहलाता है। देखो क्वेश्चन थोड़ा सा ज्यादा होगा क्योंकि अभी हम लोग के पास समय है, आज है हम, हम, हम लोगों का बारह तारीख है, एग्जाम आज तेरह तारीख है और एग्जाम जो है हम लोगों का सात या आठ तारीख को है। तो आप अगर इसको बीस मिनट पच्चीस मिनट अच्छा से देखोगे तो उसी में आपको ये चीज याद हो जाएगा।
तैयारी में एक परसेंट का भी हम लोग ढिलाई नहीं कर रहे हैं, इसलिए जितना ज्यादा क्वेश्चन हो सके उतना ज्यादा क्वेश्चन हम लोग करेंगे। और जब आप लोगों का एग्जाम से दो दिन पहले जब दो बार हम महा मैराथन क्लास कराएंगे, आप लोगों को लाइव टेस्ट लेंगे, उसमें ये सारा चीज आप लोग को छोटा करके देंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं, while writing a notes which of the following is freely use. जब हम लोग एक नोट्स बनाते हैं तो किस चीज को फ्रीली यूज करते हैं, तो भाई एब्रीविएशन, एब्रीविएशन को हम लोग फ्रीली तरीके से यूज करते हैं। Next question thirteen, the purpose of invitation is to. Invitation का मेन पर्पस होता है इनविटेशन दूसरे को इनवाइट किया जाता है, इनविटेशन के थ्रू दूसरे को इनवाइट किया जाता है। Next, in note making notes are not written in. जब हम लोग एक नोट्स मेकिंग करते हैं तो नोट्स को किस तरीके से नहीं लिखना चाहिए, तो नोट्स को सेंटेंसेस में कभी भी लिखना नहीं चाहिए। Fifteen number, when notes are read again that, बोला गया when notes are read again that, तो ये होता है आपका मस्ट मेक सेंस, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो ये अनबैलेंस हो गया थोड़ा सा सीरियल नंबर, मैनेज कर लेना, ठीक है। Question number 51, in a formal letter receivers address include. जब हम लोग एक फॉर्मल लेटर को लिखते हैं तो उस फॉर्मल लेटर में हम लोग यहां से किस चीज को ऐड मतलब इंक्लूड करते हैं, तो क्या बोल रहा है देखो, रिसीवर्स एड्रेस, रिसीवर के एड्रेस, सेंडर एड्रेस नहीं बोल रहा है। एक फॉर्मल लेटर में जब हम लोग रिसीवर्स का एड्रेस लिखते हैं तो रिसीवर के एड्रेस में इन चारों में से किसको इंक्लूड करते हैं, तो रिसीवर का एड्रेस में हम लोग रिसीवर्स का नाम मेंशन करते हैं। जैसे मान लो कि हम लोग लेटर लिख रहे हैं आपको टाइम्स ऑफ इंडिया को, तो हम लोग लिखेंगे to the Times of India, क्या लिखेंगे, to the Times of India. तो देखो ना, रेट, ले, मतलब रिसीवर का एड्रेस में रिसीवर का नाम भी मेंशन करते हैं, ठीक है। Question number 52, one should start a speech by, एक स्पीच जो है वो किस तरीके से स्टार्ट करना चाहिए, तो इसका आंसर होगा A, greeting the chief guest, fellow speakers and the audience. जब कभी भी कोई भी प्रोग्राम स्टार्ट होता है तो सबसे पहले चीफ गेस्ट को धन्यवाद किया जाता है, उसे संबोधित किया जाता है, इसके बाद जितने भी वहां लोग हैं उन सबको जो है वो संबोधित किया जाता है। Question number 53, official letter do not include. एक ऑफिशियल लेटर में क्या इंक्लूड नहीं कर सकते हैं, तो ऑफिशियल लेटर में मेकिंग रिक्वेस्ट या अपील इंक्लूड नहीं कर सकते हैं। Question number 54, notes issued by government generally appears in. ये पिछले साल का पूछा हुआ क्वेश्चन है कि जब कभी भी नोट्स इशूड किया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा तो वो इन नोट्स मतलब इस नोट्स को किसके थ्रू लोगों तक पहुंचाता है, तो न्यूज़पेपर के थ्रू। जैसे मान लो कि Jharkhand academy council jac board जो है वो आप लोगों से एग्जाम लेगा, तो इस एग्जाम के बारे में वो जानकारी कहां तक पहुंचाएगा आप लोगों से, आप लोगों को न्यूज़पेपर के थ्रू इसके बारे में जानकारी दिया जाएगा। वैसे ही एक गवर्नमेंट का जो भी नोटिस आता है उस नोटिस को वो न्यूज़पेपर के थ्रू जो है वो लोगों तक पहुंचाने का काम करता है। आया समझ में? चलो।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बोल रहा है letter to the dot dot dots comes under the formal letter. तो जब कभी भी हम लोग लेटर टू एडिटर लिखते हैं, यानी जब एडिटर को लेटर लिख रहे हैं तो वो फॉर्मल लेटर होता है। वहीं अगर लेटर हम लोग फ्रेंड्स को लिखे, फादर को लिखे या मदर को लिखे, तो ये सब हमारे अपने हैं, अपनों को जो लेटर्स लिखा जाता है ये इनफॉर्मल लेटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है what is written at the beginning of an article. एक आर्टिकल के सबसे स्टार्टिंग में टॉप पे क्या लिखा जाता है? आर्टिकल के सबसे टॉप में जो है वो आर्टिकल का टाइटल लिखा जाता है, यानी कि हेडिंग, उस आर्टिकल का नाम लिखा जाता है जिसके बारे में आप आर्टिकल लिख रहे हो। जैसे बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ योजना, आपका सुकन्या योजना, आपका जीएसटी हो गया, चंद्रयान हो, हो गया, जिस टॉपिक के भी ऊपर आप आर्टिकल लिखोगे उसका नाम आपको सबसे टॉप में लिखना है। Question number 57, in notes making notes are not written in. जब आप एक नोट्स मेकिंग करते हो तो उसमें आप क्या नहीं लिख सकते हो, तो नोट्स को सेंटेंसेस में कभी भी नहीं लिख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है नोट्स शुड बी, एक नोट्स जो है वो किस तरीके से होना चाहिए, तो इनमें से सब होना चाहिए। नोट्स जो है वो सिक्वेंशियल होना चाहिए, सेंसिबल होना चाहिए, लाइजेबल होना चाहिए। Next question, symbols are freely used in, किस चीज को बनाने में सिंबल्स फ्रीली तरीके से यूज करते हैं, तो नोट्स मेकिंग करते समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है बोल रहा है notice in school and colleges contain certain announcement for, एक स्कूल या कॉलेजेज में जो नोटिस लिखा जाता है उस नोटिस के थ्रू किसको इंफॉर्मेशन दिया जाता है, तो स्टूडेंट्स को इंफॉर्मेशन बताया जाता है। जैसे सपोज कर लो आपका कल्चरल प्रोग्राम होने वाला है, बुक फेयर प्रोग्राम हो, होने वाला है, साइंस एग्जीबिशन होने वाला है, एनुअल स्पोर्ट डे होने वाला है, सिंगिंग कंपटीशन होने वाला है, या आपकी स्कूल या कॉलेज में कोई चीज गुम हो गया है, तो इन सभी चीजों का जानकारी आप नोटिस के थ्रू बाकी स्टूडेंट को देते हो, ठीक है। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, a formal letter start with, एक फॉर्मल लेटर हमेशा सेंडर के एड्रेस से स्टार्ट होता है। हम आप लोगों को लेटर, रिपोर्ट, नोटिस बहुत ही डिटेल्ड में और अच्छे से पढ़ाए हैं। अगर आप वो सब पढ़ चुके हैं तो 15 नंबर हम आपके हाथ में लेकर के आपको दे दिए हैं। अगर तीन तीन नंबर का पूछेगा तो 9 नंबर आपके हाथ में हम दे दिए हैं आपको। Question number 62, letter to the editor are written for, letter to editor किसके लिए लिखा जाता है, न्यूज़पेपर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है which of the following can be added to make article writing interesting. अगर आप एक आर्टिकल को इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हो, यानी आपके आर्टिकल को लोग ज्यादा से ज्यादा पढ़े, पसंद करें, तो आप उसके लिए क्या यूज कर सकते हैं, तो आप उसके लिए कोई कोट्स यूज कर सकते हैं, कुछ शेरो शायरी लिख सकते हैं उसमें, जिससे पढ़ करके लोगों को मजा आए, मोटिवेट हो, इंस्पायर हो। या तो फिर आप एस्थेटिक्स यूज कर सकते हो, उसमें कोई ड्रॉइंग, कोई फोटो, ये सब यूज कर सकते हो। तो भाई दोनों यूज कर सकते हो, तो राइट आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बोल रहा है while writing notice the signature of the issuing authority should be written in. जब आप एक नोटिस लिखते हो तो उस नोटिस में जो अथॉरिटी होता है, यानी कि डेजिग्नेशन, आप हेड बॉय हो, हेड गर्ल हो, या कल्चरल सेक्रेटरी हो, या स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स सेक्रेटरी हो, आप जो भी हो, नोटिस लिखते समय आप अपने बारे में कहाँ लिखोगे, तो सबसे नीचे में। जब आप एक पूरे नोटिस को लिख देते हो तो सबसे नीचे में बॉटम, बॉटम मतलब सबसे एंड में, सबसे लास्ट में डेजिग्नेशन करके head boy, head girl, secretary करके आप अपना नाम लिखते हो, तो सबसे लास्ट में नीचे में जो है वो नाम लिखा जाता है उसका जो उस, उस नोट्स को, उस नोटिस को इशू किया है। ठीक, आगे बोल रहा है what is the motive of writing a letter to the editor. Letter to editor जब लिखते हैं उसका मेन मोटिव क्या है, तो option number D, to request him to give some space to your letter in him paper. इसका मतलब नहीं देखते हैं, जब हम आप लोगों को लेटर टू एडिटर सिखाए थे तो सबसे पहले जब हम लोग सैल्यूटेशन लिखते थे रिस्पेक्टेड सर या मैम करके, तो क्या लिखते थे, through the column of your prestigious newspaper, यानी हमको आपके न्यूज़पेपर में एक थोड़ा सा जगह चाहिए और उसके द्वारा हम लोगों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करना चाहते हैं। हम आप लोगों को डिटेल्ड में वो सब चीज दिखाए हैं, वो सब सिखाए हैं। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो ऊपर आई बटन होगा, वहां से आप देख लेना, नहीं तो आप बहुत कुछ जो है वो मिस कर जाओगे और एग्जाम आपका जो है उतना अच्छा से नहीं जाएगा। क्वेश्चन नंबर 63 बोल रहा है how does an article be ended. एक आर्टिकल जब लिखते हैं तो उसको किस तरीके से खत्म करना चाहिए, तो एक आर्टिकल को जो है विथ ए सुटेबल कंक्लूजन, एक अच्छे निष्कर्ष के साथ जो है उसको खत्म करना चाहिए। 67, which of the following is not a part of summary writing. ये भी वीवीआई है, इनमें से कौन एक समरी राइटिंग का पार्ट नहीं होता है। तो जब आप कभी भी समरी राइटिंग करते हो, किसी चीज के बारे में छोटा करके बताते हो, तो उसमें आप कभी भी यूजिंग योर ओन वर्ड, अपने मन से आपको जो तो चीजों को ऐड मत कर देना, लॉजिकली जो चीज उस पैराग्राफ में बताया गया है उसी के बारे में लिखना, अपने ओन वर्ड पे उसको मत लिख देना। Question number 68, which of the following is not used in notes making. Notes making करते समय किसको यूज नहीं कर सकते हैं, डेट्स को। ये भी आपका वीवीआई है। नोट्स बनाते समय हम लोग एब्रीविएशन का यूज कर सकते हैं, कीवर्ड्स का भी यूज करते हैं, टाइटल का भी यूज करते हैं, लेकिन डेट का यूज नहीं करते। Question number 69, which of, which of these is the right format of writing data in the letter to editor. जब हम लोग लेटर टू एडिटर लिख रहे हैं तो डेट हम लोग किस फॉर्म में लिखते हैं, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, 23 नवंबर 2024। यानी पहले डेट लिखेंगे, उसको आरडी या टीएच करेंगे, फिर महीना का नाम लिखेंगे, उसके बाद ईयर पुट करेंगे। ठीक, question number 70, which of the following is not a component of a letter to editor. जब आप एक लेटर टू एडिटर लिखते हो तो इन चारों में से किसको ऐड नहीं करते हो, तो लेटर टू एडिटर लिखते समय हम लोग टाइटल यूज नहीं करते हैं, क्योंकि लेटर टू एडिटर स्टार्ट किस तरह से होता है, सेंडर का एड्रेस से, फिर डेट से, फिर रिसीवर का एड्रेस से, फिर रिगार्डिंग से, उसके बाद सैल्यूटेशन और लास्ट में योर ट्रूली करके एंड करते हैं। इसमें जो है वो टाइटल नहीं होता है, सैल्यूटेशन बिल्कुल आता है, डेट बिल्कुल आता है, सिग्नेचर लास्ट में आता है, लेकिन टाइटल नहीं आता है। तो इसका राइट आंसर होगा option number A. Most important question है ये।
71 पे बोल रहा है notice issued by government generally appears in newspaper, अभी पढ़े थे। Question number 72, in notice writing the name of the institutes या organisation is placed. Most important question है। जब हम लोग एक नोटिस राइटिंग कर रहे हैं यानी एक नोटिस लिखे तो स्कूल या कॉलेज का नाम कहाँ लिखा जाता है, तो स्कूल या कॉलेज का नाम सबसे टॉप में, सबसे ऊपर में उसी का नाम होता है, ठीक है, सबसे टॉप में, किसमें भाई, सबसे टॉप में, ठीक है, सबसे टॉप में इसका राइट आंसर होगा नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशंस, हाँ सबसे टॉप में, एट द टॉप। नेक्स्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 75 में, in a formal letter the editor the complimentary close should be. जब आप लेटर, जब एक फॉर्मल लेटर लिख रहे हो तो उसको लास्ट में एंड किस तरह से किया जाता है, your truly लिख करके जो है उसको एंड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बोल रहा है what, what which, at which place with love can be used in an informal letter. जब आप एक इनफॉर्मल लेटर लिख रहे हो, जैसे अपने पेरेंट्स को, अपने फादर, अपने मदर को, अपने भाई बहन को, अपने दोस्तों को, जब आप एक लेटर लिख रहे हो तो उस लेटर को जो है वो end with love, with love करके कहाँ लिखते हो, तो सबसे लास्ट में जब पूरा नोटिस खत्म हो जाता है, पूरा जब आप लेटर लिख के खत्म कर देते हो, तब आप लास्ट में जो है मतलब यानी कि क्लोजिंग में, क्लोजिंग में जो है विथ लव करके आप लिखते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रहा है suppose we do not know the receptionist name of the letter, how can we address the receptionist. अगर मान लो हम किसी लेटर टू एडिटर को कुछ लेटर लिख रहे हैं और हमको उनके बारे में पता नहीं है कि वो कौन है, it's mean हमको नहीं पता है कि वो मेल है या फीमेल है, तो किस तरीके से उसको इंडिकेट करते हैं, तो हम लोग डियर सर या डियर मैम करके उसको इंडिकेट कर सकते हैं। ध्यान रखना यहाँ ये फॉर्मल या इनफॉर्मल लेटर के बारे में नहीं बोल रहा है, बस बोल रहा है कि अगर हम लेटर लिख रहे हैं और रिसेप्शनिस्ट के बारे में हमको नहीं पता है तो डियर सर या डियर मैम मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो सर या मैम करके मेंशन कर सकते हैं, नहीं तो रिस्पेक्टेड सर या मैम के नाम से कर सकते हैं। 78 पे बोल रहा है हाउ, बोला गया है who should be kept in mind while writing a good article. जब आप एक आर्टिकल लिखते हो तो आपको अपने दिमाग में क्या चीज रखना चाहिए, यह भी वीवीआई क्वेश्चन है। तो जब आप एक आर्टिकल लिखते हो तो आपको यह ध्यान में रखना है कि सामने वाला इंसान जो आपके आर्टिकल को पढ़ेगा वो पढ़ करके वो उसका मूड अच्छा हो जाए, यानी सामने वाला का जो रीडर है उस रीडर के मूड को देखते हुए आपको आर्टिकल लिखना चाहिए, ठीक है। C number reader and their moods, तब जाके आपके आर्टिकल को लोग पसंद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बोल रहा है द हेडिंग या subjects of the notice should. जब आप एक हेडिंग या नोटिस लिखते हो, नोटिस का जो हेडिंग या सब्जेक्ट होता है वो कैसा होना चाहिए, बी ब्रीफ एंड कैची, यानी छोटा होना चाहिए और अच्छा होना चाहिए। यानी नोटिस का जो हेडिंग है वो बहुत ज्यादा बड़ा आपको नहीं लिखना है, छोटा लिखना है। जैसे मान लो आप एक नोटिस लिख रहे हो, आपके स्कूल या कॉलेज में मान लो कि सिंगिंग कॉम्पिटिशन होने वाला है, तो हेडिंग में आप डायरेक्ट लिखोगे सिंगिंग कॉम्पिटिशन, खत्म। यानी इतना बड़ा चीज आपको नहीं लिखना है, उसको छोटा करके आपको अच्छा से उसको लिखना है। आ रही है बात समझ में, ठीक है।
Question number 80, where is the salutation placed in the notice. जब आप एक नोटिस लिखते हो तो नोटिस लिखते समय आप सैल्यूटेशन कहाँ लिखते हो? सर जी सैल्यूटेशन का यूज नोटिस लिखते समय नहीं होता है, सैल्यूटेशन का यूज लेटर लिखते समय होता है। नोटिस लिखते समय तो हम लोग सर जी बॉडी यूज करते हैं, नोटिस लिखते समय क्या यूज करते हैं? बॉडी। सैल्यूटेशन का यूज नहीं करते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा D, there is no need to write salutation in a notice. Notice लिखते समय सैल्यूटेशन का यूज नहीं करते हैं। Question number 81, a formal letter should be dot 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 to have desired effect on the receptionist. एक फॉर्मल लेटर में जो है वो इन सारी चीजों का होना जरूरी है, उसका प्रॉपर फॉर्मेट रहे, पॉइंट पॉइंट चीजों को आप बताएं और ग्रामेटिकली जो है वो करेक्ट रहे, ये सब चीज का होना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं 82 number, how is how to write an informal letter. एक इनफॉर्मल लेटर को किस तरीके से लिखना चाहिए? एक इनफॉर्मल लेटर को नॉर्मल आपको सिंपल इंग्लिश अगर आता है तो उसी लैंग्वेज पे आप लिख देना, क्योंकि इनफॉर्मल लेटर आप अपने क्लोजेस्ट को लिखते हो, रिलेटिव्स को लिखते हो, तो उतना ज्यादा ग्रामेटिकल करेक्ट नहीं भी होगा तो चलेगा। 83 नंबर पे बोल रहा है the report is always written in. एक रिपोर्ट जब भी आप लिखोगे वो हमेशा सिक्वेंशियल मैनर में होना चाहिए। रिपोर्ट जो है वो सिक्वेंशियल फॉर्म में होना चाहिए, मतलब जो जो चीज जैसे जैसे हुआ है रिपोर्ट में आपको उसी चीजों के बारे में बताना चाहिए। हाँ, और इसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, जब आप एक रिपोर्ट लिखते हो तो रिपोर्ट लिखते समय जो नरेशन होता है वो हमेशा किसमें होना चाहिए? इमीडिएट पास्ट फॉर्म में होना चाहिए। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमको लग रहा है इस साल ये क्वेश्चन आप लोगों को पूछेगा। Question number 85, which one is a well written report. एक सबसे अच्छा रिपोर्ट वही होता है जिसमें ये दोनों होता है, क्लियरिटी ऑफ थॉट्स होता है और प्रॉपर डेट एंड सिग्नेचर होता है। ऑप्शन नंबर सी। 85 पे क्या बोल रहा है? Short paragraph thanking of any person और organisation which gave you help in collecting data is called. अगर आप एक इस तरीके से, मतलब एक किसी के लिए आप लोग thank you बोलने के लिए आप उसको कोई लेटर लिखते हो तो उसको आप किस तरीके के लेटर के कैटेगरी में रखोगे तो वो एक्नोलॉजमेंट का कैटेगरी में आता है। Question number 86, article is a. Article क्या होता है भाई? Long piece of let, long piece of writing. एक जो आर्टिकल होता है वो आर्टिकल जो है वो काफी बड़ा होता है और एकदम बहुत बड़ा आर्टिकल जो होता है वो पार्ट होता है, बहुत बड़ा पार्ट होता है, ठीक है। आगे question number 86, article is a. Article क्या होता है ये तो अभी पढ़े, लॉन्ग पार्ट होता है। 87 dot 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 state the name of the writer. याद करो जब हम लोग रिपोर्ट राइटिंग सीखे थे तो रिपोर्ट राइटिंग में हम बाय लाइन बोल के सिखाए थे कि रिपोर्ट राइटिंग में बाय लाइन करके राइटर का नाम लिखा जाता है। किसका नाम? राइटर का नाम लिखा जाता है बाय लाइन करके, तो इसका आंसर होगा बी। 88 नंबर पे बोल रहा है what is the chief purpose of notice writing. Notice writing देखने का मेन पर्पस क्या होता है? टू इन्फॉर्म अदर्स। इसका मेन पर्पस होता है कि दूसरे लोगों को इसके बारे में जानकारी दिया जाए, चाहे वो ऑडियंस हो या स्टूडेंट हो।
89 नंबर पे in notes making we should avoid, एक नोट्स मेकिंग करते समय हम, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक नोट्स मेकिंग करते समय हम लोग को किस चीज को नजरअंदाज करना चाहिए, तो लॉन्ग सेंटेंस को हम लोगों को नजरअंदाज करना चाहिए, उसको नहीं लिखना चाहिए नोट्स मेकिंग में। ए समरी शुड कंटेंट, एक समरी किस तरीके से होना चाहिए भाई, कीवर्ड्स में जो है वो समरी होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ए समरी शुड कंटेंट, तो अभी बताए थे कीवर्ड्स पे। आगे letter to editor generally start with, तो एक लेटर टू एडिटर जो है वो सेंडर के एड्रेस से स्टार्ट होता है और खत्म होता है योर ट्रूली सिग्नेचर पे। Twenty ninety two number, what is necessary for writing a report, एक रिपोर्ट लिखते समय सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या होता है, तो रिपोर्ट लिखते समय सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है इंट्रोडक्शन। उस चीज में जब रिपोर्ट लिखते समय जब हम उसका बॉडी यूज करते हैं तो वहां पे उस रिपोर्ट में उसके बारे में इंट्रोडक्शन देना बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि रिपोर्ट क्या है, कब वो प्रोग्राम हुआ था, कहाँ हुआ था और कैसे हुआ था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 93 number, what is written in the beginning of an article, जब एक आर्टिकल लिखते हो तो सबसे स्टार्टिंग में क्या लिखते हो, तो आर्टिकल के सबसे स्टार्टिंग में आप उसका टाइटल लिखते हो, उस टॉपिक का नाम लिखते हो जिसके बारे में आर्टिकल आप लिखा है। In report writing narration of the event is always written, ये मेरे तरफ से अगर कोई इस साल का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा तो ये होगा 94 number. In a report writing narration of event is always in immediate past form, एक रिपोर्ट लिखते समय उसके अंदर का जो नरेशन होता है यानी उसका इंट्रोडक्शन वगैरह जो भी होता है वो हमेशा इमीडिएट पास्ट फॉर्म पे होना चाहिए। आगे letter to editor are written for, तो ये न्यूज़पेपर के लिए होता है। 97 number, which of the following is the most suitable salutation for letter to editor, इनमें से सबसे अच्छा सैल्यूटेशन क्या है, तो सबसे अच्छा सैल्यूटेशन होता है सर या मैडम। आगे आते हैं 98 नंबर पे, a notice is a formal means, notice का नॉर्मल मतलब होता है, नोटिस इसलिए दिया जाता है ताकि दूसरे लोगों को उसके बारे में जानकारी दिया जा सके, तो एक नोटिस जो होता है वो कम्युनिकेशन के लिए होता है। 99 number, in article writing the conclusion should not include, जब हम लोग एक आर्टिकल लिखते हैं तो उसमें किस चीज को इंक्लूड नहीं कर सकते, तो ऑर्डर। आर्टिकल लिखते समय कभी भी ऑर्डर यूज नहीं कर सकते हो, यानी आप उसके बारे में लोगों को बोल नहीं सकते हो कि आपको ये काम करना ही पड़ेगा। 100 number last question, which one is a component of article writing, तो आर्टिकल राइटिंग करते समय हेडिंग और टाइटल लिखना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि आर्टिकल राइटिंग करते समय जो है ये सबका उतना ज्यादा जरूरी नहीं है, हेडिंग और टाइटल का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। बस हो गया। अगर आप इतना क्वेश्चंस को कर लेते हो तो इसी में से आप लोगों को एग्जाम में जो है वो कुछ क्वेश्चन देखने को मिलेगा ही मिलेगा। फिर चाहे आप आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं, आपको लगेगा कि सर ये तो बहुत ज्यादा है, नहीं है बाबू, बहुत ज्यादा कम है। आपको बस एक बार अच्छा से मन लगा करके पढ़ना है, सब चीज बहुत अच्छा आसानी से जो है वो आपके लिए हो जाएगा, ठीक है। और इंग्लिश में जो भी राइटिंग स्किल पढ़ाए हैं, रिपोर्ट, आर्टिकल, नोटिस, लेटर, अगर आपको अभी तक वो सब लिखना नहीं आता है तो उन सब का लिंक हम ऊपर आई बटन में देते जाएंगे। आप एक एक करके जो चीज नहीं जानते उस चीज को देख करके पढ़ लेना, क्योंकि एग्जाम में इन सारे क्वेश्चंस में से कुछ एमसीक्यू पूछेगा और आर्टिकल, रिपोर्ट और लेटर और आपका नोटिस, ये तो भाई हंड्रेड परसेंट पूछेगा ही पूछेगा, जो हम आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाए हैं। हर चीज का पीडीएफ, हर चीज का क्वेश्चन आंसर आपको Rahul Commerce Academy टेलीग्राम पे चैनल पे मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक उसे ज्वाइन नहीं किया है तो Rahul commerce academy Telegram search करो, मिल जाएगा, ज्वाइन कर लो। वहां आपको PYQs, model paper, hundred question test series, extra question, most important question, MCQ, subjective, हर चीज आप लोगों को वहां पे फ्री में मिल जाएगा। बस आपको जाना है और ज्वाइन होकर के आपको फ्री में हर चीज को पढ़ना है, ठीक है। चलो, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। कोई भी दिक्कत, डाउट, परेशानी है तो बेझिझक वीडियो के कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके हमको पूछना, हम आपके सारे सवालों का जवाब आपको जरूर देंगे, ठीक है। चलो बाय, टेक केयर।